Saurabh Kumar ने बहुत ही बढ़िया डाउट पूछा है on engineering mathematics course and definitely ये अपकमिंग गेट का एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। Probability का सवाल है, आप भी ट्राई कर सकते हो। The properties for a bivariate distribution of two random variables x and y are given below. E of x is 24, E of y is 36, E of x square is 702, E of y square है 1524, E of xy है 1004. The correlation coefficient between x and y is dash. Video को पॉज कीजिए, ट्राई कीजिए, फिर मेरे सोल्यूशन को देखना। अब अक्सर होता क्या है, कोरिलेशन कोएफिशिएंट जब भी आपसे कोई पूछता है तो आपने बाय हार्ट कर रखा है in the statistics form, but ये है इन रैंडम वेरिएबल वर्जन, ठीक है। ये जो डेटा है ये रैंडम वेरिएबल का है, तो फॉर्मूला जो आपने पढ़ा है फ्रीक्वेंसी डेटा के लिए वो सही है, बट उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा अब रैंडम वेरिएबल में टू गेट the answer, ठीक है। तो चलिए उसका फॉर्मूला देख लेते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में लेकर चलता हूँ, सोल्यूशन को देख रहे हैं। तो सबसे पहले फॉर्मूला यहाँ पर है correlation coefficient is equal to covariance of X Y divide by square root variance of X into variance of Y, ठीक है। तो चार चीज़ें हमको, सॉरी तीन चीज़ें हमको निकालनी है। ये मेरा फोर और वाई एक जैसा दिखाई देगा, ठीक है, तो आपको ये आ, सहन करना पड़ेगा, हम्म, मैं कुछ नहीं कर सकता यहाँ पर। तो यहाँ पर ध्यान से देखना, पहली चीज़ ये निकालनी है, दूसरी चीज़ ये, तीसरी चीज़ ये, तो तीन चीज़ें हमें निकालनी है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप निकालते हैं। सबसे पहले वेरिएंस ऑफ एक्स को निकालते हैं, which is equal to E of x square minus E of x the whole square. ये तो आपने पढ़ा ही है रैंडम वेरिएबल में, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं। और ये चीज़ भी मैंने दिया है, अगर आप मेरा लेक्चर देख चुके हो on the engineering mathematics course, तो मैंने फॉर्मूला लिस्ट में ये फॉर्मूला दिया है, क्योंकि मुझे पता है कभी-कभी चीज़ें रैंडम वेरिएबल में भी आ जाती है, तो उस केस में आपको पता होना चाहिए कि ये फॉर्मूला है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर बढ़ते हैं आगे, इन चीज़ों को निकालते हैं। ई ऑफ एक्स स्क्वायर तो दे रखा है, कितना है 702, और ई ऑफ एक्स कितना दे रखा है 24। उठा करके सब्सटीट्यूट कर दो तो यहाँ पर we of x आपको मिल जाएगा 702 माइनस 24 का स्क्वायर जो है 126, ठीक है जी। चलिए वेरिएंस ऑफ वाई को निकालते हैं। वेरिएंस ऑफ वाई होगा E of y square minus E of y the whole square, ठीक है जी। तो ई ऑफ वाई स्क्वायर कितना है 1524, ये सब डेटा में दिया गया है। ई ऑफ वाई 36 है, उठा करके सब्सटीट्यूट कर दो तो 228 बन जाता है। अब बात करते हैं कोवेरियंस को कैसे निकालना है। तो यहाँ पर कोवेरियंस किसके बीच में है, एक्स एंड वाई के बीच में है। तो यहाँ पर expectation of X Y minus expectation of x into expectation of y, इसकी मदद से निकल आएगा। तो यहाँ पर ई ऑफ एक्स वाई दे रखा है 1004, ई ऑफ एक्स था 24, ई ऑफ वाई था 36। सब्सटीट्यूट कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे तो 140 आ रहा है। एंड फाइनली अब आपका आंसर आ चुका है, correlation coefficient is equal to covariance divide by square root variance of x.
into variance of Y, ठीक है। तो कैलकुलेटर में पुट करेंगे तो ये आ रहा है 169.4933, डेसिमल के बाद 4 तक रखना ताकि अच्छी एक्यूरेसी मिले, और 4 सफिशिएंट है, तो अगर डिवाइड कर लोगे तो ये आपका फाइनल आंसर बन जाता है। तो कैसा लगा ये सवाल? अगर बढ़िया था सवाल, आप बना पाए तो वेरी गुड, ये एक्सपेक्टेड गेट क्वेश्चन बन सकता है। वैसे कोरिलेशन कोएफिशिएंट पर सवाल पूछे भी गए हैं प्रीवियस गेट एग्जाम्स में, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, याद रखना। जो भी चीज़ पूछी जाती है प्रीवियस ईयर गेट पेपर में वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। बाय the वे अगर आपको कॉन्सेप्ट ही नहीं आते हैं, ट्रिक्स नहीं आता है, गेट क्वेश्चन आपसे नहीं बन पा रहे हैं, उस केस में आप डाउनलोड कर सकते हो Shrenik Jain study simplified app. Already 66,000 plus की हमारी फैमिली है और कोर्सेज से पढ़ाई कर सकते हो। ये फीचर्स है उन कोर्सेज़ के, और कोर्सेज है ऑल इन वन सब्सक्रिप्शंस के, जिसमें 4 कोर्सेज एक में है। जैसे सारे के सारे इन चारों में आपको सारे के सारे मैथ्स के कॉन्सेप्ट मिल जाएंगे, सारे के सारे मैथ्स के P Y Qs with tricks and techniques सारे ब्रांचेस के मिल जाएंगे। तीसरा एप्टीट्यूड के सारे कॉन्सेप्ट एंड चौथा एप्टीट्यूड के सारे गेट के P Y Qs with tricks and techniques आपको मिल जाएंगे। ठीक है, 4 कोर्सेज है। अब जिन स्टूडेंट को इंडिविजुअल जाना है, सिर्फ मैथ्स के कॉन्सेप्ट पढ़ना है, तो वो भी अवेलेबल है, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, जिसमें आप सफिशिएंट हो। ठीक है, फिर एप्टीट्यूड के भी सारे कॉन्सेप्ट्स हैं। ठीक है, और फिर यहाँ पर आप देख सकते हो that practice courses भी इंडिविजुअली यहाँ पर रखे गए हैं, तो वो जो चारों ऑल इन वन में आपको मिल रहे हैं वो अलग से भी आपको यहाँ पर मिल सकते हैं, जैसे आपकी रिक्वायरमेंट हो। Thank you for watching this video.